Hello friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel technical M K R में। फ्रेंड्स, अगर आपकी भी फ्री फायर में कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रहा है, there are abnormal activities with your account, it has been suspended, आपने बिना कुछ किए, बिना हैक यूज किए अगर आपका आईडी सस्पेंड हो जाता है तो आप किस तरीके से इस आईडी को अनसस्पेंड कर सकते हो, किस तरीके से अपने आईडी को बैक पा सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपका आईडी सस्पेंड हो जाता है तो आप उस आईडी से यहाँ पर गेम वगैरह कुछ भी खेल नहीं पाते हो। कुछ जैसे ही लॉगिन करने के लिए क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का मैसेज देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो का एंड तक देखना, मैं यहाँ पर आपको लाइव इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की तरीका आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, फ्री फायर आईडी को अनसस्पेंड करने के लिए आपको कोई भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सिंपल सा सर्च करना है there are abnormal. जैसे ही आप there are A B N लिखोगे तो यहाँ पर जो है वो बहुत सारे सजेशन पे आ जाएगा। तो सिंपल सा आपको जो टॉप में दिख रहा है there are abnormal activities, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर जो मेरा वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि there are abnormal activities with your account it has been, ये लिखा हुआ मिलेगा और नीचे आपको W W dot technical M K R dot in का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको हिंदी वगैरह में मीनिंग भी मिल जाएगा और तो थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट मिलेगा जिसे आपको यहाँ पर कॉपी करना है। तो कॉपी कहाँ से करना है, यहाँ पर आपको कॉपी हेलो से लेके यहाँ पर आईडी तक कॉपी कर लेना है। जैसे यहाँ पर मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से आपको यहाँ पर इस टेक्स्ट को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एफ एफ सपोर्ट का जो एक वेबसाइट मिल जाएगा, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद आप गरेना के ऑफिशियल वेबसाइट में आप आ जाओगे, सपोर्ट वाला वेबसाइट में। तो यहाँ पर आपको सिंपल सा साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। साइन इन के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका आईडी जिस भी चीज़ से था, फेसबुक, गूगल या कोई भी चीज़ से था, उसी चीज़ से यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। तो सिंपल सा मैं यहाँ पर अपना आईडी को लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद बताते हैं आपको क्या करना है। तो मैं यहाँ पर अपना आईडी को लॉगिन कर चुका हूँ। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको अपने नेम पे क्लिक करना है। नेम पे क्लिक करने के बाद सबमिट ए रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट ए रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज खुलकर आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद इंडिया फ्री फायर और इंडिया फ्री फायर मैक्स का दो ऑप्शन मिलेगा। तो आप चीज़ भी चीज़ से यहाँ पर गेम खेलते हो उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर फ्री फायर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फ्री फायर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इन गेम आईडी और इन गेम नेम दोनों आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है फिलअप हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप ऑफ रिक्वेस्ट में आपको चार पांच ऑप्शन मिलेगा, जैसे game consents, negative diamond, item bug, hacker report, hack A P K submission. तो आपको सबसे ऊपर वाला गेम कॉन्सेंस पे आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे और एक ऑप्शन मिलेगा जैसे कि सिलेक्ट टाइप ऑफ प्रॉब्लम, तो इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद सबसे नीचे वाला टेक्निकल इशू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस चेक बॉक्स को कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पर आपने जो टेक्स्ट कॉपी किया था उसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नेम और आईडी को अपने अपने जगह पे यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। जैसे यहाँ पर नेम पे नेम और जो आईडी पे आईडी को यहाँ पर जो पेस्ट कर देना है। जैसे ही मैं यहाँ पर कर रहा हूँ उसी तरीके से यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी को चेक बॉक्स कर देना। उसके बाद यहाँ पर ऐड फाइल का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना, आपने जो गेम में स्क्रीनशॉट लिया था, यानी कि आपके जो गेम में अबनॉर्मल वाला स्क्रीनशॉट यहाँ पर होगा उसको यहाँ पर जो है अटैच कर देना। तो मैं यहाँ पर जो है अपना ये जो फाइल है इसे अटैच कर देता हूँ, मतलब जो ये स्क्रीनशॉट है इसे मैं अटैच कर दूंगा। अटैच करने के बाद यहाँ पर ये जो अपलोड होगा, अपलोड होने के बाद यहाँ पर आपको सिंपल सा सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो वो रिक्वेस्ट वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद यहाँ पर आपको चौबीस घंटे के अंदर इसका जो आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा। रिस्पॉन्स देखने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे अगर आपका नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, आपको इन गेम नेम में जो ऊपर कॉर्नर पे दिख रहा है इसमें आपको क्लिक करना है और माई रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक करना है। माई रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ये ओपन दिख रहा है।
अगर ये क्लोज हो जाता है तो आपका प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगा। ये चौबीस घंटे के अंदर ये क्लोज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।